नमस्ते दोस्तों, cooking with renu में आपका स्वागत है। आज की मेरी रेसिपी है बेसन के सेव बनाने की। आज हम बेसन के सेव बिना मशीन के बनाएंगे, जिससे कि बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होंगे। जैसे कि हलवाई बनाते हैं ये बेसन के सेव वैसे ही बनेंगे। तो चलिए देख लेते हैं बेसन के सेव बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। 1 कप मैंने बेसन लिया है, 1/4 चम्मच अजवाइन, नमक स्वादानुसार। यहाँ पर मैंने 1/4 चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक रख सकते हैं। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच यहाँ पर मैंने ऑयल लिया है, 1 पिंच यहाँ पर ये मैंने बेकिंग सोडा लिया है, जिसे हम मीठा सोडा या खाने का सोडा कहते हैं। इसको डालने से जो हमारे बेसन के सेव हैं वो एकदम सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं, अच्छे से फूलते हैं। हम एक बर्तन ले लेंगे, इसमें हम डाल देंगे बेसन, नमक, काली मिर्च पाउडर। आप काली मिर्च पाउडर की जगह लाल मिर्च पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। 2 छोटे चम्मच यहाँ पर मैंने ऑयल लिया है। साथ में ही जो हमने अजवाइन ली है इसको हल्का सा हम रगड़ के डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बेकिंग सोडा। पहले हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका हम मीडियम सॉफ्ट आटा गूंथ के तैयार करते हैं। पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है, क्योंकि इसको गूंथते समय पानी काफ़ी कम लगता है। ये देखिए, हमने इसका मीडियम सॉफ्ट इस तरह से डो तैयार कर लिया है। बेसन हाथ में काफ़ी चिपकता है, तो जब आपको लगे कि बेसन हाथ में काफ़ी चिपक रहा है तो या तो आप हाथ में पानी लगा लीजिए या आप हाथ में ऑयल लगा लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कितना सॉफ्ट इस तरह से गूंथा है। अब चलिए इसके सेव बना लेते हैं। एक कढ़ाई में ऑयल हमने पहले ही गरम करने रख दिया है। ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, हल्का सा गरम होगा तो गैस की फ्लेम हम लो कर लेंगे। आज हम बेसन के सेव जिससे पूड़ी तलते हैं इस झावे से बनाएंगे। ये हर घर में ईजिली मिल जाता है। मेरे पास ये थोड़ा सा बड़ा है, छोटे भी होते हैं तो आप उससे भी बना सकते हैं। एक बाउल में मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है। बीच बीच में हाथ में हमें थोड़ा सा पानी लगाना होगा, तो स्टार्टिंग में इस तरह से हम हाथ में थोड़ा सा उंगलियों में पानी लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हाथ को कर लेंगे हम। अब हमने जो ये डो तैयार किया था इसको हम इस तरह से रख लेंगे और दोबारा से थोड़ा सा पानी का हाथ इस तरह से लगा लेंगे। ये देखिए, अब आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से करूँगी। इस तरह से हमें दबाते हुए हथेली से, देखिए इस तरह से करना है। और जहां आपको लगे कि बेसन बहुत ज़्यादा चिपक रहा है तो थोड़ा सा हाथ पे आप पानी लगा सकते हैं। ज़्यादा नहीं लगाना है कि पानी कढ़ाई में ही गिरने लगे, तो आपको ये ध्यान रखना है। ये देखिए, और हम ये ध्यान रखेंगे कि थोड़ा सा इस तरह से झाबे को रखेंगे कि सेब जो हैं वो अलग अलग गिरें। ऑयल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये देखिए, और इस तरह से थोड़ा सा हम हिला देंगे तो जो सेब होंगी वो इस तरह से गिरती जाएंगी। इसी तरह से आपको लगेगा कि जो हमने ये डो लिया था ये ख़त्म हो गया है, तो हम थोड़ा सा और ले लेंगे और थोड़ा सा हम पानी का हाथ लगा लेंगे। और इसी तरह से हम थोड़ा सा दबाव देते हुए करेंगे। अगर आपके घर में दो लोग हैं तो आप हेल्प ले सकते हैं, आसानी से हो जाता है ये। देखिए, इस तरह से बनाने के बाद हम नाइफ से इनको इस तरह से अलग कर देंगे। ये देखिए, अब जो सेब हमने कढ़ाई में डाले हैं, गैस की फ्लेम हम लो और मीडियम कर लेंगे और इनको हम अच्छे से सेक लेते हैं। सेब कढ़ाई में डालने के बाद एकदम हम इनको नहीं चलाएंगे, थोड़ा सा सिकने देंगे, उसके बाद पलटेंगे। अब थोड़ी देर के बाद हम इनको इस तरह से पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लेते हैं। सेब को हमने पलटते हुए लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लिया है और आप देख सकते हैं कि अच्छे से ये सिक गए हैं। तो इनको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, दोबारा मैं इसी पे बना रही हूँ। तो इस तरह से हमने डो लिया, थोड़ा सा हमने पानी लगा लिया और इस तरह से हम हाथ से थोड़ा सा दबाव हमें देना पड़ेगा। जब प्रैक्टिस होती है तो अच्छे से हो जाता है। वैसे ये इजीली हो जाता है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। आपको ध्यान रखना है कि जो हम डो ले रहे हैं वो कढ़ाई में न गिरे, इसी के ऊपर रहे। इस तरह से ये देखिए, आप देख सकते हैं कि सेब ये देखिए निकलने लगे हैं। ये देखिए, ये देखिए सेब अपने आप उसमें गिरते जाएंगे, क्योंकि जब हम सेब बनाएंगे तो हाथ तो थोड़ा सा हिलेगा ही। अगर न गिरें तो आप उनको नाइफ से या स्पून से निकाल सकते हैं। तो ये देखिए, बेसन के सेब का हमने दूसरा बैच भी कढ़ाई में डाल दिया है। सेब कढ़ाई में डालने के बाद गैस की फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे और इनको हम पलटते हुए सेक लेते हैं। आपको इनको हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं सेकना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही सेकना है। ये देखिए, ये सेब का हमारा दूसरा बैच भी अच्छे से सिक गया है, तो इसको भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, तो इसी तरह से हम अपने सारे सेब बना के तैयार कर लेते हैं।
हमने अपने सारे बेसन के सेव सेक के तैयार कर लिए हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, ये देखिए बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आज की मेरी रेसिपी, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, इजी सी रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.